हेलो स्टूजिंस आज हम लोग बात करेंगे एसे डर बेसिस के बारे में और उसके कुछ इंडिकेटर के बारे में जो की इसलिए यूज किये जाते हैं कि कौन सा सल्यूशन ऐसे डिख है कौन सा बेसिक है इससे पहले हम लोगों को यह पता होना चाहिए कि एसे डर बेस आप कैसे करो यह इन दोने में क्या डिफरेंस होता है अगर हम बात करें एसिट की ऑफ जब पानी मिलाया जाते हैं तो हमेशा सिक्रीट करते हैं एच प्लस आयन और यह एच प्लस आयन जो हैं इंडिवेंड़नेटली एक्जिस्ट नहीं करते कर सकते तो एच प्लस जब वाटर क नहीं सथ मिक्स होते हैं क्यों कि उहनगे पानी में मिलाया है यह प्रड्यूस करतेहं ह 3O plus ions acidic character का acids का जो pH होता है वो होता है 0 to 7 मतलब जैसे यह से pH कम होता चला जाएगा यह 7 to 0 आप बोल सकते हैं जैसे यह से pH कम होगा lesser the pH stronger the acid यह आप बोल सकते हैं कि इसका जो acidic character है that is inversely proportional to the pH और यतना strong acid उतना ज्यादा H plus ions का concentration और जितना weak acid उतना कम H plus ions का concentration diluted acid जो होता है उसके अंदर H plus ions वैसे ही कम हो जाते हैं इसके अलावा next जो है वो आएगा base अगर हम base की बात करें तो एक base जो है base का जो pH होता है वो आता है 7 to 14 और जो इसका basic character है base strength जो है आपकी base strength is directly proportional to the pH means more the pH stronger will be the stronger will be the base ठीक है इसके अलावा जो bases होते हैं जो की पानी में डिजॉल हो जाते हैं उनको हम लोग बोलते हैं alkalis alkalis are the bases that are dissolved in water जो पानी में डिजॉल्व हो जाते हैं उनको हम लोग alkalis बोलते हैं इसको मैं दोबाए लग देता हूँ that are dissolved in water तो अब इन सब solutions के लिए कुछ indicators हैं जो इस्तमाल किये जाते हैं differentiate करने के लिए आपने कुछ indicators का use lab में भी किया होगा उसकी टेवल मैंने बतना ही है जिससे की आपको summarize हो जाएगा कि कौन सा indicator क्या चीज यूज़ करेगा यह देखे तो बात करते हैं लिटमस की, लिटमस एक solution होता है red color show करेगा acidic में basically जो यह blue pH paper होता है वो red color में change रहता है अभी हम solution की बात कर रहे है base में वो blue color show करेगा और purple color in neutral solution अगर आप pH paper देखेंगे universal pH paper जो आता है red से related जिते भी color है orange है, pink है वो सब acids में आते हैं blue neutral जो है purple के असपास रहेगा blue green वो सारे के सारे color green neutral के लिए उसके है blue purple violet जो है वो उसके basic solutions के साथ यूज हो गया आपका और जितने भी oxides है calcium oxide हो गया calcium carbonate हो गया जिनम oxygen भी present है वो भी तुमारे bases में आते है red cabbage leaf extract होता है उसमें color show गा यहाँ acidic में वो red color show करता है base में वो green color show करेगा और इसमें again red color show करता है red cabbage extract यह मतलब आप कह सकते हो it doesn't change its color in acidic और neutral solution ठीक है अगर हम flowers of hydrangea plant की बात करें full जो होते हैं उनका जो color रहता है basically china rose भी बोलते है blue in acidic medium blue they show pink color in basic solution and again blue color in neutral solution phenolphthalein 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 एक liquid होता है powder form में भी आता है तो आपको solution बनाए solution बनाने के बाद में acidic में उसमें वो colorless रहता है यह आपके experiment में भी है base में उसका color pink हो जाता है तो उनने sodium hydroxide का कोई solution बनाया है उसके अंदर आपने pH phenolphthalein के कुछ drops डाली है तो pink color हो जागा बिल्कुल neutral solution में भी वो colorless ही रहता है मतलब उसका color वगारा change नहीं होगा नीदर निन असिडिक नौरें neutral solution methyl orange की अगर मैं बात करूँ तो acid में उसका color red रहता है यलो हो जाता है उसका color बेस में और orange शो करेगा नूट्रल में बीट रूट जूस देखिए यह बीट रूट जूस इसलिए important है क्योंकि आपकी activity में दे रहता है और CBSC point of view से हमारी activities जो है chapter के बीच में वो करनी काफी ज्यादे important है तो बीट रूट की अगर मैं बात करूँ तो neutral में there is no change जैसे dark color है वैसे ही रहेगा acidic में वो थोड़ा हलका हो जाता है तो गुलाबी color शो करेगा और इसके अंदर उसका color yellow हो जाता है same as methyl orange तो बीट रूट जूस भी yellow color शो करेगा अब यह सारे color indicators है color change जो आएगा उसके हिसाब से आप solution कर पाएंगे तो इनको use करने के लिए ज़रूरी क्याए कि आपकी ठीक होनी चाहिए ठीक है तो जितने भी visually impaired लोग है वो यह indicators use नहीं कर सकते क्योंकि उनको जो changing color है वो observe नहीं कर पाएंगे तो वो लोग क्या वो लोग acid और base को differentiate नहीं कर सकते बिल्कुल कर सकते हैं और factory indicators जो है वो smell का ही use करते हैं कुछ olfactory indicators है उनको बोलते हैं लोग olfactory indicators जो की smell जो है particular acid यह base में change होती है सबसे पहले आता है आपका onion प्याज onion जो है onion have a characteristic smell in acidic medium इसमेल आती है have smell in acidic medium लेकिन वो जो smell है completely destroy हो जाती है but smell is destroyed या बोल सकते है there is no smell in basic medium तो यहां से एक visually impaired student जो है वो इसका इस्तमाल करके पता सकता है कि solution acidic है या basic है दूसरा है आपका vanilla essence vanilla vanilla essence कि अगर मैं बात करो तो इसकी जो smell है retain its smell विकुल अस इस रहती है smell in acidic medium बट लूज़स इट्स इन बेसिक मीडियम लूज़स इट्स स्मेल इन बेसिक मीडियम तीसरा है क्लोव लॉंग जो होती है उसकी भी जो स्मेल है वो चेंज होती है ऐसे डिक और बेसिक मीडियम में तो यह इंडिकेटर्स हैं जिनका इस्तमाल visually impaired students कर सकते हैं यूज़ करने के लिए इसके अलावा एक colored indicator जो आपकी kitchen में बहुत पाया जाता है turmeric हल्दी हल्दी जो है वह यूज़